नमस्कार मित्रों जय हो स्री सनी देव महाराज दोस्तों श्वागत्याब शभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 30 सितंबर शनी वार आपके राशी के महाराशी फल के बारे में 30 सितंबर शनी वार के दिन आपके लिए कैसी रहेंगे इस दिन कैसी इस्ततियों का निर्माण होगा आपकी लबलाइब कैसी रहेंगी स्वास्त कैसा रहेगा और आपका कैरियर बिजनस कैसा चलेगा साथ ही जानेंगे इस दिन कौन से लाब होंगे कौन से फायरी होंगे और आपका सुबरंग और शुब अंक क्या रहेगा कितना प्रतीशत भागी आपका साथ निभाएगा और किस तरह से प्लान करके चलें ताकि दिन बने सबसे खास सबसे बहतर लेकिन उससे पहले आज के गरह नक्षत्र और पंचांग के बारे में जान लेती हैं दोस्तों आज दिनांक 30 शितंबर 2023 दिन शनी बार तिथी कि अगर बात करें तो क्रश्न पक्ष की प्रती पदा थे थी दोपहर 12 बसकर 21 मिनट तक रहेगा और नक्षत्र है रेवती आज का अविजित मोहर्द का समय 11 बसकर 53 मिनट से 12 बसकर 40 मिनट तक रहेगा बहीं अगर राहुकाल अधात दिन का अशुब समय के बात करें तो 9 बसकर 19 मिनट से 10 बसकर 48 मिनट तक रहेगा दोस्तों इस राहुकाल में कोई भी नए कामों की शुरुवात ना करें नहीं तो विगनबाधा आ सकती है अब बात करते हैं सूर्य और संद्रमा की तो सूर्य कर्ण्या राशी पर गोचर कर रही हैं लेकिन संद्रमा नौ बजकर आठ मिनट तक में राशी में रहेगा उसके बाद में राशी से निकल कर में इस राशी में चले जाएंगी आईए बात करते हैं आपका देनिक राशी फल और यहां प्रडिक्शन आपके चंद्र राशी पर आधारित है आपकी कुंडली में यहां दो बड़े ग्रह आपको सबसे पहले जौब में प्रमोशन दिलाने का कारी कर सकता है जिस छेतर में आप जौब कर रहे हैं नौकरी कर रहे हैं अगर आप उश में कोई अस्थान परिवर्थन शाहती हैं अस्तरांतरन की योजना बना रहे हैं तो यहां कारी आपका शंपन करवा शकता है अगरा जो बदलाव आपकी जिन्दगी में करने जा रहे हैं वो है आपके घर में जो परिशानियां आर्थिक तंगियां लंबे समय से आपको परिशान करते आ रहे थे तो उनको अब आपकी जिन्दगी से दूर भगाने वाले हैं जी हाँ दोस्तों इसमें आपको भी थोड़ा सा प्रयाश्ट करना होगा क्योंकि दोस्तों भगबान सिर्फ सहारा देती हैं आपका आत्म विश्वास बढ़ाने का कारी करती हैं आपका मनोवल बढ़ाने का कारी करती हैं अगला कारे आपको ही करना पड़ेगा अगला जो बदलाव आपको देखने को मिलेगा वो है आपके वरसों पड़े अधूरे जो कारे थे वह संपन कराएंगे और जो कारे बनते बनते 20 में रूप जाता था 20 में अटक जाता था उश में अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि जो बड़े ग्रह हैं कोई ऐसा वैशा नहीं ह ये आपको हर तरह शे लाब दिलाने का प्रयाश करेंगे अगर ऐसे सिच्वेशन में आप थोड़ा सा भी प्रयाश कर लेंगे तो शोने पे सुहागा हो जाएगा जी हाँ दोस्तों इसके उपरांथ आपके रिजू समय होंगे शितारे कहती हैं आज आप अपने कैरियर को नए सिरे से सुरू करेंगे और एक वक्ताशे दूसरे तरफ आप अपना रूख अपना शक्ति हैं क्योंकि ये नया अवशर आपको आगे बढ़ने के मौके दे सकता है लेकिन धोखा दड़ी के प्रस्ताओं से जो है आप साउध्वान हैं कोई आपकी छमता और चतुराई अनुफूशित लाब देने के लिए भी लंबे समय से प्रयाश कर रहे हैं आपकी जो कारियों में टांग अडाशकती हैं ऐसे लोगों शे आपको थोड़ा दूर रहना ही होगा इसके उपरांट आपके लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि आज का दिन शम्रि हैं आज सुरू करने आज आपको जो है सुरू करने से सफलता आपको जरूर मिलेगी आज होने वाली घटनाव शे आप विद सम्मंधित नजरिये में भी बदलाव आएगा और नकारत मकता कम होगा वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आपको बता दें आपको यह ब है छोड़ी मोड़ी समस्या क्यों ना हो आपको इसे नजर अंदाज नहीं करना है क्योंकि जान है तो जहान है अगर आप लापरवाही करेंगे तो यहां एक बड़ा कारण बन सकता है और आपके लिए परिशानी का रूप बन सकता है इस बात का जरा धियान रखिएगा स्वास्ते संबंधित कोई कारिकरम शुरू करते हैं तो उसकी सफलता की संभावनाई बहुत अधिक होंगी वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी देखे आज का दिन आपके संबंध के मामले में काफी महत्पूर्ण साबित हो शकता है आप जो है अचानक अपने किसी करीबी को नए नजरिये से देखना शुरू कर सकती हैं और इससे आपको अपने संबंध के दिशा से जुदा सही फैसला करने में काफी हद तक मदद मिलेगी अब आप बेजान हो चुके हैं संबंधों शे बाहर निकल कर उन संबंधों को समय देने के लिए खुद को तयार पाएंगे जिनों ने आपको मजबूत बनाया है और यहां तक इस मुकाम तक लेकर आया है वही दोस्तों आज किश्मत के सितारे कहती हैं कि आज बिना किसी कारण की जिद्दी बने हुई हैं और सब के कहने तथा अपने खुद के मन की भी नहीं सुनना साहती हैं आपको यह समझना है कि इस रवयेशे आपको कुछ हासिल नहीं होगा आपको अपनी वर्तमान समस्चाओं से पार पाने के लिए अपने दिल और दिमाग को खुला रखना होगा तभी आप शबी पहलों को समझ पाएंगे और जिबन में आगे बढ़ पाएंगे देखिए दोस्तों जि जादा तनाव जादा टेंशन नहीं लेना है सांत मन से आपको कारी करना है तभी आप जो है कारी में शब्लता हासिल कर पाएंगे वहीं दोस्तों आपको अपने रिस्तों में ऐसा आभाश हो रहा है कि सब कुछ सही है और ये रिस्ता काफी मजबुत रहेगा और आगे तक जाएगा ये रिस्ता शादी में भी बदल सकता है लेकिन क्रियानवियन करने से पहले थोड़ा सांत दिमाग से सोचें तब आगे बढ़ें जो आप सोच रहे हैं वो सही होगा या आपको कुछ ऐसा मिलेगा जिसकी आप अभी तक अंदेखी करती आ रहे हैं इसलिए आपको थोड़ा सा दिमाग सांत करके सोचना होगा नहीं तो आगे चलकर आपको पस्ताना ना पड़े इस बात का जरा ध्यान रखेगा और ये आपको ही सोचना पड़ेगा दोस्तों समय अभी को मिला कर आपके लिए बहुत बढ़िया है बहुत अच्छा है भागे आपका 80-70 मिलती रहेगी दोस्तों अभी के लिए आप शभी को दिल से धन्यवाद दिन आपका शुब हो मातराने आपको श्वस्त रखे निरोगी रखे धन्यवाद अब बात करते हैं शुबरंग और शुब अंक की तो आज आपका शुबरंग है बादामी कलर और शुब अंक है धन्यवाद दिन आपका शुब हो मंगल मैं हो जैमादादी